हेलो फ्रेंड्स, आज है सैटरडे और आज के दिन हम बात करते हैं सिर्फ इंटीरियर डिजाइनिंग की। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Modular Kitchen और Carpenter Made Kitchen, इन दोनों Kitchen में क्या डिफरेंसेस हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। नंबर वन है methods of manufacturing. Modular kitchen बिल्कुल नया मेथड है Kitchen बनाने का, जो फैक्ट्रीज में मैन्युफैक्चर्ड किए जाते हैं पर असेंबल आपके घर पर ही होते हैं। पर Carpenter Made Kitchen एक बहुत ही पुराना मेथड है जिसमें kitchen कारपेंटर द्वारा घर पर ही बनाए जाते हैं। Number two, quality and design. क्योंकि modular kitchen मशीन से तैयार किए जाते हैं इसलिए इनकी क्वालिटी तो सुपीरियर होती ही है, साथ ही साथ इनकी फिनिशेज और डायमेंशंस भी एकदम एक्यूरेट होती है। पर Carpenter Made Kitchen के केस में Kitchen की क्वालिटी टोटली कारपेंटर की स्किल्स पर डिपेंड करती है, पर क्योंकि ये हैंडमेड होते हैं तो इनकी फिनिशेज इतनी परफेक्ट नहीं होती। लोकल कारपेंटर्स को ज़्यादातर लेटेस्ट ट्रेंडिंग डिज़ाइन के बारे में भी पता नहीं होता, तो जो फैशंस में चल रहा होता है वे डिज़ाइन ये आपको नहीं दे पाते। Number three, drawing and visualisation. Modular kitchen में क्योंकि कंपनी आपको Kitchen की थ्री डी ड्राइंग प्रोवाइड करती है, इसलिए आपको शुरू से ही पता रहता है कि आपका Kitchen रेडी होने के बाद कैसा दिखने वाला है। पर एक Carpenter Made Kitchen में टू डी और थ्री डी विजुअलाइजेशन पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि ज़्यादातर कारपेंटर स्किल्ड नहीं होते in terms of software uses, जब तक कि एक डिजाइनर अपॉइंट ना किया जाए। Number four, edge bending. Modular kitchen में एज बेंडिंग की एक टेक्निक होती है जिसमें शार्प एजेस को अवॉइड किया जाता है एक क्लियर और स्लीक लुक के लिए। पर Carpenter Made Kitchen में कुछ मशीन टेक्निक्स जैसे एज बेंडिंग, मेम्ब्रेन फिनिश वगैरह पॉसिबल नहीं होती। Number five, assemble and disassemble. Modular kitchen के पार्ट्स को डिसमेंटल किया जा सकता है और दूसरी लोकेशन पर यूज किया जा सकता है, पर क्योंकि Carpenter Made Kitchen permanent fix होते हैं तो इन्हें डिसमेंटल करके दोबारा यूज करना पॉसिबल नहीं होता अगर आप इसे दूसरे घर में शिफ्ट करने की प्लानिंग कर रहे हो तो। Number six, additions and alterations. Modular kitchen के केस में अगर एक बार आपने डिज़ाइन फाइनल कर दिया और वह फैक्ट्री में मैन्युफैक्चर होना स्टार्ट हो गया तो आप इसका डिज़ाइन और फिनिशेस चेंज नहीं कर सकते। पर एक Carpenter Made Kitchen में आप कोई भी चेंज कर सकते हैं किसी भी स्टेज पर, क्योंकि कारपेंटर टोटली काम आपके सामने ही करता है। Number seven, time for construction. एक modular kitchen के पार्ट्स क्योंकि पहले ही फैक्ट्री में रेडी हो जाते हैं, सिर्फ इसकी असेंबली ही करनी बाकी रह जाती है, जिसमें सिर्फ एक या दो दिन लगता है असेंबल करने में। कहने का मतलब यह है कि इसमें टाइम कम रिक्वायर होता है। पर एक Carpenter Made Kitchen को रेडी होने में कम से कम एक महीना लग जाता है। Number eight, mess. Modular kitchen के केस में आपको किसी भी तरह की स्ट्रेस नहीं होती कि कारपेंटर काम करेंगे और आपको परेशानी होगी। इसकी Installation के समय किसी भी तरह की डस्ट और नॉइज क्रिएट नहीं होती, हेंस यह ईजी और हैसल फ्री है। पर एक Carpenter Made Kitchen के केस में वॉल्स और फ्लोर्स के खराब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। आपको Installation के समय हर स्टेज में इन्वॉल्व होना पड़ता है पड़ोसियों की शिकायत सुनने को मिलती है, बहुत शोर और टूट फूट का सामना करना पड़ जाता है। इसके साथ साथ बाद में आपको काफ़ी डस्ट और धूल मिट्टी की साफ सफाई करनी पड़ती है। Number nine, cleaning and maintenance. Modular kitchen की मेंटेनेंस Carpenter Made Kitchen के मुकाबले बहुत ईजी होती है। हाँ, मैट फिनिश कैबिनेट्स की मेंटेनेंस में कुछ एफर्ट्स जरूर लगाना पड़ता है, पर एक Carpenter Made Kitchen की क्लीनिंग modular kitchen के जितनी आसान नहीं होती जब तक कि इन पर डिटैचेबल फिटिंग न हो। Number ten, variety. एक modular kitchen में डिजाइन, फिनिशेज, कलर्स और पैटर्न्स की वाइड रेंज होती है, like wall hanging, rotating tall units, lift up flops, soft glazing drawers, ये सभी modular kitchen की ही ब्लेसिंग्स हैं। पर एक Carpenter Made Kitchen में क्योंकि limited number of design options हैं, जैसे ऑर्डिनरी डब्बा ड्रॉर, एक कटलेरी ड्रॉर और नॉर्मल थाली drawer etcetera. Number eleven, price. तो एक बात आप हमेशा ध्यान रखना कि क्वालिटी हमेशा प्राइस पर ही डिपेंड करती है, और क्योंकि modular kitchen बहुत ही हाई क्वालिटी होते हैं, इसीलिए modular kitchen की कॉस्ट Carpenter Made Kitchen से ज़्यादा होती है। इसमें आपको जो इनिशियली कॉस्ट एस्टिमेशन दिया जाता है वह कभी चेंज नहीं होता है जब तक कि डिज़ाइन में कोई चेंज ना किया जाए। पर एक Carpenter Made Kitchen में बजट के साथ खेलना बहुत आसान होता है, क्योंकि कारपेंटर पहले ही हर तरह की प्राइसिंग जानते हैं। पहले कारपेंटर आपको शुरू में कोटेशंस कम देता है, पर बाद में वह कोटेशंस हाई चली जाती है। तो इस बात की कोई गारंटी नहीं होती कि एस्टिमेशन और एंड प्रोडक्ट का प्राइस इनिशियल कोटेड प्राइस के सेम ही रहेगा। और एक चीज़ जो कारपेंटर होते हैं वे अपनी पॉकेट से कुछ भी खर्च नहीं होने देते। तो फाइनली कंक्लूजन ये है कि अगर आपके पास इनफ पेशेंस है कारपेंटर्स के साथ डील करने के लिए और कारपेंटर जाना माना हुआ है जो आपको गारंटी दे रहा है प्रोडक्ट की अच्छी क्वालिटी देने की आपके रीजनेबल बजट में, तो, तो आप Carpenter Made Kitchen के साथ जा सकते हैं। पर अगर आपको flexibility, easy to maintain, smooth finish और एक अच्छी क्वालिटी कैबिनेटरी चाहिए तो आप हंड्रेड परसेंट modular kitchen के साथ ही जाएं। ओके फ्रेंड्स, तो if you learn something please like the video and share it with someone who might benefit from it. Please subscribe to my engineering support channel and ring the notification bell so that you won't miss the new videos. See you in the next video. Finally, thanks for watching.